हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बीए की जो बी एल एल बी उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने जा रहे हैं फर्स्ट सेम के। तो सबसे पहले यहाँ law of contract, sale of goods, या इसको इजीली आप लॉ ऑफ Contract भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें यही पूछा जाता है जनरली कि व्हाट इज़ Contract. तो लेकिन यहाँ पे देखें 2006 में आया था what is, what do you understand by acceptance, यानी जो एक्सेप्टेंस है उससे आप क्या समझते हैं, स्वीकृति, अभी स्वीकृति। नेक्स्ट है अनड्यू इन्फ्लुएंस, कर्शियन, ये बहुत ही जनरल क्वेश्चन हैं जो हर साल यूजुअली पूछे जाते हैं। इसके अलावा breach of contract, breach of contract पूछ लिया जाता है। इसमें डिफरेंस क्या है आर्ग्यू एग्रीमेंट और Contract में, सशक्ति और परिनिर्धारित क्षतिपूर्ति में, इस तरह के डिफरेंस कई बार पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट यदि हम देखें तो अनपेड सेलर का भी पूछ लिया जाता है कि डिफाइन, ये डायरेक्टली क्वेश्चन होते हैं जो कि बहुत ही ईजी और बहुत ही अच्छे होते हैं। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कि यदि हम बात करें तो सेक्शन 13, 14, 15, 16 ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है 22 तक, और सेक्शन 2 केवल इतना ही यदि कोई लर्न कर ले तो ईजिली वो पास हो सकता है, जैसे डिक्टिलरी ड्रेन्स होता है। नेक्स्ट है लॉ ऑफ Tort की बात करें तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, तो चलिए इस, इसके बारे में इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते हैं। तो आप सभी तो इतना तो जानते होंगे कि ये 80 टोटल 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होता है, टोटल फाइव, फाइव क्वेश्चन हमें अटेंड करने होते हैं, टोटल 10 क्वेश्चंस होते हैं। तो सबसे पहले यही पूछ लिया जाता है कि ये डिफेंस ऑफ Tort है क्या, इलस्ट्रेशंस पूछ लिए जाते हैं। इसके बाद स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी क्या होता है, लाइबिलिटी भी दो तीन टाइप की होती है, जिसमें से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी। डिफेमिनेशन क्या होता है, इस, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो इनको ज़रूर बहुत अच्छे से कर लें। और जो जो सेक्शंस मैंने बताया उन्हें ज़रूर देख लें। और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ये लास्ट यूनिट है और ये इसमें एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, तो इसे ज़रूर कर लें। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात करें। और ये राजस्थान राज्य सरकार वर्सेस विद्यावती, ये भी एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि ये लीडिंग केस इसलिए आता रहता है। अब आते हैं लॉ ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, ये सेकेंड सेमेस्टर का है, यहाँ तक कि ये फर्स्ट सेमेस्टर के थे लॉ ऑफ Tort और लॉ ऑफ Contract. अब सेकेंड सेमेस्टर की बात करें तो आपको इसमें कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना होता है, कॉन्स्टिट्यूशन लॉ ऑफ इंडिया। तो इसमें इंडिया की नागरिकता, सिटीजनशिप आपको कैसे मिली, ये इससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं मेनली। तो चलिए इनको भी देख लेते हैं। ये सिटीजनशिप क्या होता है, what do understand by equality before law, तो ये आपको पूरा लिखना पड़ता है कौन से आर्टिकल में, जैसे 14 आर्टिकल में, तो ये सब लिखना पड़ेगा कि आर्टिकल 14 में, आर्टिकल 15 में क्या है, आर्टिकल 13 में डेरोगेशन है। इसमें डायरेक्टली आपसे फंडामेंटल ड्यूटीज सुप्रीम है, Fundamental right, Supreme Court is the guard of fundamental right, ये कैसे हैं? तो ये जनरली हमें लिखना पड़ता है और बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं कुछ कुछ क्वेश्चंस। तो इन क्वेश्चंस को आप याद रखेंगे तो ईजिली आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी बहुत अच्छे मार्क्स लाने में। नेक्स्ट आते हैं लॉ ऑफ क्राइम्स। तो लॉ ऑफ क्राइम्स की जब हम बात करते हैं तो ये भी हंड्रेड मार्क्स का आता है, कोई भी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। लेकिन इस साल से पैटर्न चेंज हुआ गया, हो चुका है, तो इस साल केवल आपको केवल और केवल एटी मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आएगा और पर क्वेश्चन सिक्सटीन मार्क्स का होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसमें क्या क्या दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो Crime होता क्या है, जितने भी सब्जेक्ट है उसमें सबसे पहले उस वर्ड की ही डेफिनेशन पूछ ली जाती है, जो क्वेश्चन है क्या। जैसे Tort सब्जेक्ट की बात करें तो सबसे पहले यही पूछ लिया जाता है कि ये Tort होता क्या है। Contract की बात करें तो सबसे पहले Contract होता क्या है। Crime में पूछ लिया जाता है सबसे पहले Crime होता क्या है। इस टाइप के मेनली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि काफ़ी ईजी होते हैं यदि आप क्लास अटेंड कर रहे हो और नहीं नहीं भी कर पा रहे तो सबसे पहले यही सब डेफिनेशंस दी होती हैं। अब आते हैं लॉ ऑफ एविडेंस, ये भी ये फोर्थ सेमेस्टर का है, तो आप चाहें तो अभी से स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, अगले साल आपके काम आएगा। What do you understand by relevant facts, relevant facts क्या होते हैं, और otherwise relevant fact before become relevant, कब रिलेवेंट हो जाते हैं, इससे रिलेटेड इलस्ट्रेशन देनी होती है। तो ये क्वेश्चन नेक्स्ट देखते हैं। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जो कि आगे चल के शायद हेल्प करें। तो admission are very important and material piece of the evidence. अब आ जाते हैं लीगल English. देखिए जितने भी बी एल पहले के टाइम जो एल एल बी का कोर्स होता था उसमें लीगल English होती थी, लेकिन अभी हो गई है जनरल English. तो आप इसको भी देख सकते हैं, इस पैटर्न को भी देख सकते हैं कि किस टाइम के क्वेश्चंस आते थे यूजुअली जो जनरल English थी। तो सबसे पहले तो एक टॉपिक होता है, अभी ग्रामर से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं लेकिन पहले के टाइम में नहीं आते थे। तो सबसे पहले ये देखिए थ्री हंड्रेड वर्ड्स में वायलेशन अगेंस्ट वुमेन्स, इससे रिलेटेड एक फैक्ट लिखना होता है। इन सब का हिंदी मीनिंग, ओनरशिप, पार्लो, है ना, डाइवर्सिटी, कॉपरेशन, अपील। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ नोटिस लिखना, ये सब मेनली आते हैं। हिंदू लॉ कौन कौन से हैं। अब आ जाता है लॉ इन एमपी, जो भी एमपी की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की भी तैयारी कर रहे हैं, मेनली एमपी में केस लड़ना चाहते हैं तो उन उसके लिए ये मेनली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये subject. Land law in MP, हर एक स्टेट के लैंड लॉ डिफरेंट होते हैं, इसलिए मेनली एमपी के लिए। तो ये थे मेनली फर्स्ट सेम और सेकेंड सेम के मेन सब्जेक्ट्स।